महाभारत प्राचीन समय में लड़ी गई भीषण लड़ाइयों में सबसे भीषण महायुद्ध था। महाभारत का युद्ध धर्म की जीत का प्रतीक भी माना जाता है। महाभारत का युद्ध केवल 18 दिन ही हुआ था, लेकिन इसमें भारतीय पुरुषों की लगभग 70% आबादी खत्म हो गई थी। हालांकि इस युद्ध में पांडवों की जीत हुई थी और कौरवों की हार हुई थी। पांडव सच की लड़ाई लड़ रहे थे, इसीलिए पांडवों की जीत को अधर्म पर धर्म की जीत भी कहा जाता है। लेकिन काफी सारे लोगों के मन में यह सवाल भी होता है कि महाभारत के युद्ध के बाद पांडवों को आखिर क्या मिला और जो पांडव युद्ध में किसी से नहीं हारे थे, आखिर उनकी मृत्यु कैसे हुई। तो चलिए हम आपको बताते हैं महाभारत के युद्ध के बाद क्या हुआ था। महाभारत का युद्ध समाप्त होने के बाद पांडवों में सबसे बड़े भाई युधिष्ठिर को हस्तिनापुर का राजा घोषित किया गया था। युधिष्ठिर ने लगभग 36 साल हस्तिनापुर पर राज किया। जिस समय युधिष्ठिर का राज तिलक किया जा रहा था, उस समय गांधारी ने कौरवों के नाश के लिए श्री कृष्ण को दोषी मानते हुए श्राप दिया था कि जिस तरह कौरवों के पूरे वंश का नाश हुआ है, ठीक वैसे ही यदु वंश का भी नाश होगा। गांधारी के श्राप देने का कारण यह था कि भगवान कृष्ण के पास युद्ध को रोकने की दिव्य शक्तियां थी। अगर वह चाहते तो बिना युद्ध के भी परिणाम निकल सकता था, लेकिन उन्होंने युद्ध को होने से नहीं रोका। गांधारी के श्राप देने के बाद कृष्ण जी वहां से चले गए। कुछ समय बाद गांधारी के दिए श्राप का असर यादवों पर दिखाई देने लगा। श्राप की वजह से श्री कृष्ण की द्वारिका के हालात दिन प्रतिदिन बिगड़ने लगे। हालात बिगड़ते देख श्री कृष्ण ने सारे यादव कुल को लेकर प्रभास नदी पर चले गए, लेकिन वहां भी हिंसा से पीछा नहीं छूटा। देखते ही देखते पूरा यादव कुल एक दूसरे के खून का प्यासा हो गया और पूरा यादव वंश आपस में लड़कर खत्म हो गया। यादवों की लड़ाई में केवल भगवान कृष्ण, बलराम, दारुका और प्रभु ही जीवित बचे थे। बलराम भी अपनी देह त्याग कर चले गए थे। उसके बाद भगवान कृष्ण ने वन में ध्यान मग्न होने का निर्णय लिया था और वह वन के लिए प्रस्थान कर गए थे। वन में पहुंचकर कृष्ण जी ध्यान में लीन हो गए। वन में एक जरा नाम का शिकारी हिरण का शिकार कर रहा था। शिकारी ने हिरण को मारने के लिए तीर चलाया, लेकिन वह तीर श्री कृष्ण को जा लगा। शिकारी ने जब तीर कृष्ण जी के पैर में लगा हुआ देखा तो वह कृष्ण जी से अपनी इस गलती की माफी मांगने लगा। तो कृष्ण जी ने कहा कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। तीर लगने के बाद भगवान कृष्ण ने शिकारी के सामने ही भगवान विष्णु का रूप धारण किया और अपना नश्वर शरीर शिकारी के सामने त्याग दिया। इसके बाद पांडवों को एक ऋषि ने सलाह दी, अब आपके जीवन का उद्देश्य पूरा हो गया है, इसीलिए अब आप सभी को अपने अंतिम यात्रा के लिए हिमालय की ओर प्रस्थान करना चाहिए। ऋषि की बात सुनकर पांडवों ने अर्जुन के पौत्र परीक्षित को राजपाट सौंपकर अपनी अंतिम यात्रा के लिए हिमालय की ओर निकल गए। पांडवों ने द्रौपदी और एक कुत्ते को अपने साथ लिया और अपनी अंतिम यात्रा के रूप में स्वर्ग की सीढ़ियां चढ़नी शुरू कर दी। स्वर्ग की सीढ़ियां चढ़ने के दौरान धीरे धीरे सभी पांडवों ने युधिष्ठिर का साथ छोड़ दिया।
सबसे पहले पांडवों की पत्नी द्रौपदी ने साथ छोड़ा और सबसे अंत में भीम का निधन हुआ। पौराणिक कथाओं के अनुसार पांडवों में सिर्फ युधिष्ठिर ही कुत्ते के साथ हिमालय को पार कर स्वर्ग के दरवाजे पर पहुंचे थे। जैसे ही युधिष्ठिर स्वर्ग के दरवाजे पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि भगवान इंद्र युधिष्ठिर का स्वागत करने के लिए वहां पर पहले से ही उपस्थित थे। इंद्र ने युधिष्ठिर से उसकी अंतिम यात्रा में शामिल होने का आग्रह किया। युधिष्ठिर ने इंद्र का आग्रह स्वीकार किया और आगे बढ़े, तभी उनके साथ गया कुत्ता गायब हो गया। युधिष्ठिर के साथ जो कुत्ता था वह वास्तव में यमराज थे। युधिष्ठिर को सबसे पहले नर्क दिखाया गया। नर्क में अपनी पत्नी द्रौपदी और बाकी भाइयों को देख युधिष्ठिर काफी उदास हो गए। तब भगवान इंद्र ने उनसे कहा कि वह सभी अपने कर्मों की सजा पूर्ण कर रहे हैं, वह बाद में जल्द ही स्वर्ग में दाखिल होंगे। यह सुनकर युधिष्ठिर जी को सुकून मिला। अंतिम यात्रा में सबसे पहले द्रौपदी जी की मौत हुई थी, क्योंकि द्रौपदी अपने पांचों पतियों की तुलना में अर्जुन को सबसे ज्यादा प्रेम करती थी, जो कि गलत था, क्योंकि द्रौपदी के पांच पति थे और उसे पांचों से समान प्यार करना था। किसी को अधिक चाहना अन्य पतियों के साथ धोखा था, इसीलिए उन्हें नर्क में जगह मिली थी। सहदेव बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान थे और उन्हें अपनी बुद्धि पर काफी घमंड था। इस घमंड की वजह से उनकी मृत्यु हुई और उन्हें भी नर्क में जाना पड़ा। इसके बाद मृत्यु नकुल की हुई, क्योंकि नकुल को अपने सुंदर चेहरे पर बहुत ज्यादा अभिमान हो गया था और यही अभिमान उसे नर्क तक ले आया था। इसके बाद अर्जुन की मृत्यु हुई थी, क्योंकि अर्जुन को इस बात का घमंड था कि वह दुनिया के सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर हैं। अपने आप को सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर मानने की वजह से अन्य धनुर्धारियों से अर्जुन जलते थे और उनका यही घमंड उन्हें भी नर्क में ले गया था। सबसे अंत में महाबली भीम का निधन हुआ था। ऐसा माना जाता है कि भीम पेटू थे। उन्हें जब भी खाने की कोई चीज दिखती थी तो वह किसी के बारे में जल्दी से नहीं सोचते थे, बस खाने लग जाते थे। इस वजह से उनकी मृत्यु हुई और उन्हें भी नर्क में जाना पड़ा। हालांकि अपने कर्मों की सजा नर्क में भुगतने के बाद वह सभी स्वर्ग में चले आए थे। चारों पांडवों के नर्क में जाने का कारण Ashwathama के वध के बारे में झूठ फैलाना भी था। तो मित्रों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।